दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि वास्तु के अनुसार घड़ी लगाने की भी शुभ और अशुभ दिशा होती है? कुछ लोग इस बात को जानते हैं, किंतु कुछ लोग इस बात से एकदम अनजान हैं और इसके चलते वे अपने जीवन में भारी नुकसान और परेशानियों का सामना करते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में यही बताऊंगी कि किस दिशा में घड़ी आपको गलती से भी नहीं लगानी चाहिए। आपको बता दें कि घड़ी हमारे जीवन में सकारात्मक प्रभाव डालती है। अगर इसकी दिशा गलत हो जाए तो इसका नकारात्मक असर भी हमारे जीवन पर पड़ता है। ऐसा माना जाता है कि घड़ी कभी भी किसी को तोहफे में नहीं देनी चाहिए, क्योंकि घड़ी हमें समय से जोड़ती है और समय अच्छा व बुरा दोनों ही होता है। घड़ी तोहफे में देने से आप उसे अच्छा समय देते हैं या फिर बुरा, इसलिए घड़ी को तोहफे में कदापि नहीं देना चाहिए। आपको बता दें कि वास्तुशास्त्र और चीनी वास्तुशास्त्र घड़ी के संदर्भ में बहुत कुछ कहता है, इसलिए हमारे घर व ऑफिस में लगी घड़ियां हमारे जीवन में गहरा असर करती हैं। इसलिए वास्तु के अनुसार किस दिशा में घड़ी लगाएं और किस दिशा में नहीं लगाएं, इसको अवश्य जान लेना चाहिए। दोस्तों, वास्तु के अनुसार दक्षिण दिशा में घड़ी कदापि नहीं लगानी चाहिए। दक्षिण दिशा में घड़ी का लगाना यानी अपनी उन्नति में रुकावट लाना। दोस्तों, दक्षिण दिशा में घड़ी लगाने से नकारात्मक ऊर्जा का संचार भी होता है, क्योंकि जिस दिशा में घड़ी लगी होती है व्यक्ति बार-बार उसी दिशा में देखता है, इसलिए दक्षिण दिशा में घड़ी ना लगाएं। आपको बता दें कि दक्षिण दिशा के अलावा दरवाजे पर या दरवाजे के ठीक ऊपर घड़ी नहीं लगानी चाहिए। इससे भी आप आते और जाते नकारात्मक ऊर्जा को संचित करते हैं। और इसी प्रकार आप कभी-कभी घड़ी का सेल खत्म होने पर उसे कई दिनों तक ऐसे ही लगाकर रखते हैं। आपको बता दें कि बंद घड़ी एक बहुत बड़ा वास्तु दोष होता है, इसलिए घड़ी का सेल खत्म होते ही नया सेल लगाकर घड़ी को चला दें, वरना उसे दीवार से हटाकर पेपर से लपेट कर रख दें और नया सेल डालने पर ही दीवार पर उसे दोबारा टांग दें। दोस्तों, घर में बंद घड़ी कभी नहीं रखनी चाहिए, इससे सकारात्मक ऊर्जा का स्तर गिर जाता है। और इसके अलावा एक बात का ध्यान रखें कि अपनी घड़ी का समय एकदम ठीक रखें। समय से पीछे चलने वाली घड़ियां भी नकारात्मक असर डालती हैं, इसलिए घड़ी का समय एकदम ठीक रखें। और दोस्तों, एक ख़ास बात, घड़ी को एकदम साफ सुथरा रखें, उस पर धूल न जमने दें, क्योंकि दीवार पर लगी घड़ी एक दो दिन में उस पर धूल लग जाती है और दीवार पर लगी घड़ी तक हम आसानी से नहीं पहुंच पाते हैं। तो दोस्तों, इस बात का भी आप ध्यान रखें कि घड़ी में कदापि धूल ना लगने दें। तो दोस्तों, अब आप सोच रहे होंगे कि फिर किस दिशा में घड़ी लगाना शुभ होता है। तो आपको बता दूं कि वास्तु के अनुसार शुभ दिशा यानी पूर्व या उत्तर दिशा में लगाना शुभ माना गया है। इस दिशा में लगी घड़ी घर में सकारात्मक ऊर्जा प्रदान करती है और इसके अलावा ये आपकी उन्नति में भी सहायक बनती है और देखते ही देखते घर में बरकत होने लगती है। तो दोस्तों, ये थी घड़ी से जुड़ी कुछ ज़रूरी बातें जिनका आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी या जय माता दी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।